हेलो एवरिवन, वेलकम टू इजीवे, इजीवे चैनल पर आप सभी का स्वागत है, यह वीडियो बहुत इंपोर्टेंट वीडियो है, इस वीडियो में जो हम लोग बात करने वाले हैं, ससी, सी एचल, दो यार बीट के लिए, ठीक है, इस वीडियो में क्या है भाई, तो इ चैनल और उनजीश का एक सिफ्ट तो 2017 से 2019 तक के जितने भी सिफ्ट के में एक जाम हुए है, ऐसे सिए चल कर, उन सारे सिफ्ट के इंगलीस सेक्षन में, इंगलीस सेक्षन में, एंटोनोमींस और सिफ्ट आये हुए हैं, उस सारे को उसमें इस वीडियो हम लोग परहेंगे ठीक है सारे को देखेंगे 2017 से 2019 तक all shift जितने भी shift हुए है सभी shift में इंगली सेक्षन में antonomies और synonymous जितने भी आये हुए हैं लगभग 30 हैं उस सारे को इस वीडियों हम लोग देखेंगे ठीक है और अब सभी जानते हैं कि SSE CHL में दो antonomies और दो synonymous याने कि चार marks यहां से और चार marks तोडल आठ marks ठीक है तोडल आठ नमर के question पचास में से आठ नमर का question सिर्फ आपको synonymous और antonomies से आती है ठीक है अचलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो यह पूरा एदम बहुत important वीडियो है ठीक है और बहुत अच्छे तरीके से बहुत मेहनत का कि बहुत एदम लाजवाव तरीके से वीडियो को लाएं आपके लिए प्रिव इसका जो इंग्लिस मीनिंग की बात करें तो handover, gives, assign, इसका share next की बात करें तो इसका वेदो गीप्स हो जाएगा रीच ठीक है गीप मतलब देना, sopna का मतलब देना, comment, interest, turnover, ठीक है इसका autonomies की बात करें तो autonomies का हो जाएगा borrow, dine, bid draw, bid draw का मतलब का होता निकालना, sopna किसे तो में ले रहे हैं निकाल रहे हैं ठीक है विड्रो टैक टेक मतलब रहता है लेना अस्ट्रेव ठीक है अगला जो वर्ड है हो फिरिज प्रिज टरैसट था चब इसका हिंदी मीनिक क्या होता है इसका क् inertia मतलब ही तो इसका deeper स्टेंडिंग तम्हारा इसका हो थारनेश आपनेश के बिखतेंदं करें तो एक इसका होगा इसका होगा इसके अंडोमिस की बात करें तो दिस्रस्पेक्ट इस significance unimportant low linens ठीक है यह सारा इसका क्या होगा prestige का क्या होगा antinomies disrespect मतलब आधान पुरवक ठीक है बाई कोई इज़त नहीं रहना insignificance जिसका कोई value नहीं है कोई महत्व नहीं है unimportance जो unmahatpurni सा कोई महत्व नहीं है ठीक है तीसा जो वर्ड है उस वर्ड का नाम है humble इसका हिंदी मिनी क्या होता है binti binti करना इसका synonymous की बात करे तो polite polite रहना भाई simple रहना है थामसाब simple साधा रहन साथ respectful binti का मतलब होता है कि मैं आपसे binti करता हूँ request करता हूँ soft spoken मतलब कि प्रिये भासाब बोलने वाले होगा कि कितना binti से कितना प्यार से बोल रहा है ठीक है इसका एंटोनोमिस की बात करे तो होता है bold उची आवाज में friendly रहना brave outgoing complex jattil complicated ठीक है यह सारा कुछ इसका एंटोनोमिस होती है कि इसकी humble की ठीक है आगे और हम लोग देखते हैं बीडियो अगला जो word है वो word आपका है यह grumble ठीक है इसका मतलब होता है barbarana या तो उसको bhun bhunana भी कहा ज़ते हैं देखते हैं मन में कोई इंसान बरबाद bhun bhunata है मतलब कि जब जोर से नहीं बोल पाता है या किसे तो उसको bhun bhunana भी कर देता है और बरबराना ठीक है इसका synonymous की बात करे है तो crap mood first grip ground ठीक है antonomist की बात करे है तो compliment paris ठीक है अगला जो word है वो है miri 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 m e r e ठीक है इसका hindi meaning होता है मात्र ठीक है इसका synonymous की बात करे तो simple great minor minor का मतलब होता है कम ठीक है minor category माना ठीक है minor होता है मतलब समुझ तुच जिसको करता है तो मतलब कम संख्या वालों को ठीक है antonomist की बात करे तो decoded great indefinite certain जिसका कोई suntain ही नहीं जिसका कोई mob dandy नहीं है इतना बड़ा ठीक है अगला जो वाठे वो है comprise मतलब समाबेस इसका hindi meaning क्या होता है समाबेस ठीक है इसका antonomist की बात करे तो amount to compose hold constitute ठीक है antonomist की बात करे unloss destroy expect exclude and neglect करना ठीक है मतलब neglect करना मतलब अंदेखा करना अगला जो वर्ट है वो है पर वर्ट मतलब होता है स्वा स्वांतम तागी ठीक है इसका sinomnis की बात करे तो होता है divent virido antonomist की बात करे तो virtuous मतलब धार्मिक ठीक है तो यह रहा आपका antonomist है अगले वर्ट की बढ़ते है अगला जो वर्ट है eight number वो है आपके सामने यह रहा पार्ड लेंस मतलब बोल्चाल इसका हिंदी मिन क्या होता है बोल्चाल इसका sinomnis क्या होगा argot भर ने कूलर ठीक है jagron lingon पैटोस ठीक है इसका sinomnis की बात करें तो standard silence मतलब चूपचा पराना listing मतलब सुनना ठीक है मतलब चूपचा पराना यह सुनना ठीक है अगला जो वर्ट है ninth नमा पर वोगए off strip off strip पूरस पूरस ठीक है मतलब प्रचंड ठीक है प्रचंड बहुमत से नरेंद मोधी 2019 में जीते थे लोग सबाचुनाव election ठीक है इसका sinomnis क्या हो गया वास्टिरियस क्लेमरस लॉड रॉइटस ठीक है इसकी एंटोनोमिस की बात करें तो noiseless quiet sound रहना silent रहना चुपचाप रहना soundless मतलब कोई आवाज नहीं ठीक है अगला जो वाड़ हो है fragile ठीक है इसका हिंदी मिनी बहुता है हिंसा लेना गिसा होना sorry sorry क्या होता है गिसा होना मतलब कि जिससे आप पत्थल को गिस रहें या किसी चीज पर तो उसी होते है गिसा होना ठीक है इसका सिनोमनिस क्या हो गया collapse नहीं ठीक है molecules एक दूसरे से collapse कर जाना rag inversion inertial inversion ठीक है remand prostraction ठीक है prostraction antinomis की बात करें तो भाईगोर vitality ठीक है अगला जो वाड़ है precedent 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 मतलब मिसाल precedent sorry precedent ठीक है precedent यह नहीं प्रिसीडेंट precedent का मतलब भी होता है मिसाल देना मिसाल कायम करना मिसाल ठीक है इसका synonymous क्या हो गया kriter ठीक है kriterion ठीक है इसका antinomis क्या हो गया insuing posterior subsequent और seasuiding ठीक है अगली वर्ड क्यों बढ़ते है अगला जो वर्ड है वो आपका है to rake to rake का मतलब होता है rake करने के लिए ठीक है इसका antinomis क्या हो गया to comb to a score to a scrap ठीक है antinomis की बात करें to disperse plant distribute बातना ascared मने बिच्छद देना divide मतलब अलग करना ठीक है अगला जो वर्ड है उसका नाम है digression digression के मतलब होता है bisyanter ठीक है bisyanter digression का क्या मतलब होता है bisyanter ठीक है इसका synonymous की बात करें to detour footnote mandring ठीक है antinomis की बात करें to accord similarity agreement या sameness ठीक है अगला जो वर्ड है हो है to content संघर्स करना जिससे student लोग अभी संघर्स कर रहे है RRB NTPC exam के लिए SSC के लिए ठीक है इसका synonymous क्या होता है argue meet comfort oppose grapple ठीक है antinomis क्या होता है agree compile and go along ठीक है इस सारा वर्ड क्या होता है इनका antinomis होता है अगले वर्ड क्यों बढ़ता है अगला वर्ड है वो है barbarous barbarous ठीक है मतलब crude bubber crude brufault ठीक है synonymous की बात करें to rude brufault और ruthless जिसका कोई root नहीं हो cruel ठीक है antinomis की बात करें compassionate compassionate करना ठीक है nice अच्छा considerated अगला जो वर्ड है pitrogative pigorative pigorative मतलब अपमान जनक derogatory ठीक है इसका synonymous की बात करें to derogatory derisive despairing ठीक है antinomis की बात करें to complimentary complimentary होता है positive होता है parishing होगी ठीक है अगला जो वर्ड है decimate decimate का मतलब होता है बर्बाद करना तुमने मुझे decimate कर दिया तुमने मुझे बर्बाद कर दिया ठीक है इसका synonymous क्या होगा एनी हेलसन whip out exterminate obliterate obliterate ठीक है एंटनोमिस की बात करें तो beer create build बिल्ड होने बनाना तुमने मुझे बर्बाद कर दिया इसका उल्टा क्या होगा तुमने मुझे बना दिया अगला वर्ड हो है addure मतलब सपत लेकर कहना मैं सपत लेकर कहता हूँ मैं कसम खाता हूँ ठीक है इसका synonymous क्या होगा एड्मोनिस advice अगली वर्ड क्यों बढ़ते है अगला वर्ड क्या है टोटल अभी तकम लोग अठारे वर्ड का देख चुके हैं अगला वर्ड है नम्मर वो है expose मतलब उजागर करना किसी चीज़ का expose किसी के बारे में expose करना उजागर करना इसका synonymous क्या होगा discovered उसको निकालना naked हटाना uncovered को हटा दे मतलब उसको जो भी धका हुआ इसको हटा दो antinomies क्या होगा clothed उसको कपड़ा डाल देना hidden उसको छुपा देना blocked कर देना unclear करना तो यह सब हो गया अगला वर्ड है परपीट रेट परपीट रेट मतलब पाप करना to commit a crime or do something wrong commit करना to commit a crime करना or do something wrong पुछ गलत करना पाप करना इसका synonymous क्या होगा carry out break commit execute in life ठीक है इसका antinomies की बात करें तो antinomies की क्या होगा leave ideal stop neglect fail half ठीक है अगला जो वर्ड है वो है adversary adversary का मतलब क्या होता है bury birod करना मैं यह हम तुमारा birod करना ठीक है इसका synonymous क्या हो जाएगा opposing ठीक है approach करना adversary ठीक है rival synonymous क्या होगा ally helper help करना approach करना या बिरोद करना के उल्टा क्या होगा help करना friend help mate ठीक है यह सब अगला जो वर्ड है 22 नमर पर टोटल अभी हम लोग 21 वर्ड देख ली है 22 नमर पर जो वर्ड है वो है मिनी सेकुली वर्ड मतलब एक परकार का हस्टलिक ठीक है इसका अगला जो वर्ड है अगला जो वर्ड है वो है 22 नमर पर 23 नमर पर सोड़ी 23 नहां हो जाएगा तू ओर्ड मतलब दिच्छा देना ठीक है तू मेक संबडी एप्रिस्टाइज अब दी चर्च ठीक है इस वर्ड शीनोमनिस क्या हो कहा है तू इलेक्ट तू एपॉइंट ठीक है नुमिनेट एंटोनमिस की बात करें तो इग्नॉर नेगलेट करना रिफ्यूज करना ठीक है नेगलेट करना मतलब की अजर अंदाज करना रिफ्यूज करना मतलब ठीक है अगला जो वर्ड है वो है चौविस वर्ड है वो है तू अस्टेंडर्ड अस्ट्रेंडड मतलब असहाय संकत गरस्ट हेल्प इन प्लेस डेट यू काणनोट येट अवे फ्रॉम ठीक है इसका इंगलेट अगलेश मीनिक हुआ इसका synonymous की बात करें, a ground, a source, healthless, healthless मतलब असाहाई, ठीक है, antonymist की बात करें तो founded, ठीक है, मतलब साहाईता पराप्त करना, अगला जो word है, वो है, to compromise, 25 नमार word हो क्या है, to compromise, समा बेस, सामिल करना, ठीक है, इसका synonymous क्या हो गया, amount to, from, ठीक है, compose, hold, constitute, involve, ठीक है, इसकी antonymist की बात करें, to compromise की, तो हो गया, unloss, ठीक है, destroy, expect, exclude, यह सारा हो गया, antonymist किनके to, कौन से word के, to compromise, ठीक है, अगले word की बढ़ते हैं, अगला word है, वो है, elegantly, ठीक है, elegantly का मतलब बता है, सुन्दर धंग से, ठीक है, इसका synonymous क्या हो गया, orant, delicate, polished, पोलिश करना, सुन्दर धंग से, जुते को पोलिश करना, ठीक है, fashionable, simple and grand, ठीक है, इसकी antonymist की बात करें, तो common, मतलब की साधारान, unfashionable, ठीक है, dull, मतलब बेकार, युनि, impressive, ठीक है, अगला जो वर्ट है, परflexity, मतलब विकल्ता, इसका synonymous क्या हो गया, puzzlement, antonymist क्या हो गया, harmony, ठीक है, अगला जो वर्ट है, वो है, subside, subside, मतलब अनुब्रिती, ठीक है, इसका जो synonymous हो गया, एप्रोप्रियेशन, ग्रेंट, एसिस्टेंस, इंडॉर्मेंट, ठीक है, एंटोनमिस की बात करें, तो एंटोनमिस हो गया, लॉस, हिंड्रेंस, अस्टॉप या इंजर, ठीक है, अगला और लास्ट उन्टीस नमर वीडियो है, उन्टीस नमर वर्ड है, यानि की लास्ट वर्ड है, इस वीडियो का, डिग्रेज, डिग्रेज मतलब क्या होता है, पीछे हटना, ठीक है, सीनोमिस मतलब, इसका सीनोमिस क्या हो गया, मियंडर, ठीक है, एंटोनोमिस क्या हो गया, go direct, be direct और stay, stay मने रुखना, ठीक है, पीछे हटना का, आगे क्या हो गया, उल्टा क्या हो जागा, go, आगे बढ़ना, go direct, be direct या stay रुखना, ठीक है, तो इस वीडियो में हम लोग total, 29 वर्ड की synonymous और एंटोनोमिस और उसके हिंदी मीनिंग देखे हैं, ठीक है, जो की CSL, SSC, CHL 2020 के लिए important है, और यह जो 30 वर्ड था, वो SSC, CHL, 2017 माई थी, 2017 से लिए 2019 के बीच में आया हुआ था, यानि SSC, CHL का previous year की English section में एंटोनोमिस और सिरूमिस का जितने भी question आये थे, जितने भी word आये थे, उस सारा word, सारा question इस वीडियो में हम cover कियें, टोटल 29 वर्ड आये थे, ठीक है, तो 29 वर्ड को हम लोग हिंदी मीनिंग देखें उसका, उसका सिरूमिस क्या होता है, वो देखें, उसका एंटोनोमिस क्या होता है, वो देखें, ठीक है, तो I hope यह वीडियो काफी helpful आपके लिए होंगे, काफी जादा helpful आपके लिए रहें ताकि हम वीडियो इसी दर से आपके लिए लेकर आएं, तो नोट्रिफिकेशन आप तक पहुँच जाए, ठीक है, स्वस्त रहिए, खुश रहिए और अस्टडिक करते रहिए, जय हिंद, जय भारत